Hi everyone, I am Richa and you are watching Parcham. आज के सेशन के अंदर हमें डिसकास करने हैं Current Affairs for the month of March 2023. Emphasis रहने वाला तीन काटेगरीज के उपर State News, Defense and Science Technology. Every month हम लोग Current Affairs 5 parts में लेकर के आते हैं यानि 5 separate videos में लेकर के आते हैं. Reason सिर्फ इतना सा है कि जब भी Current Affairs को Categorize करके पढ़ा जाए यानि अलग-अलग section बना के पढ़ा जाए तो Memorizing थोड़ी better होती है, Understanding better होती है और Recall करना भी बहुत easy हो जाते है Long Retention रहने के chances बढ़ जाते हैं. So, दो parts अलड़ी आज चुके हैं पहले. Do not worry, अगर आपने नहीं देखे हैं, Link Playlist का, पूरी Playlist का दिया हुआ है Description में, इस वीडियो के Description में आप बाद में उन parts को देख सकते हो. आज वाला वीडियो completely independent है, आप यहां से भी शुरुवात कर सकते हैं. ये थर्ड वीडियो है, जिसमें हम State News को डिस्कास करेंगे. ये News सरफ State exam देने वाले बच्चों के लिए important नहीं है. No, ये सभी Central Level examination के लिए important है. लेकिन जिस State से जुड़ी हुई है, हमने उस हिसाब से इसको categorize कर दिया. जैसे जम्मों के सारा हम पढ़ेंगे UT का, फिर हम हिमाचल की पढ़ेंगे, फिर हम मेभी उतराखंकी पढ़ेंगे, like that. तो जितनी categorize करके पढ़ेंगे, organize करके पढ़ेंगे, हमारा दिमाग उतना बेटर उसको process कर पाएगा. फिर हम defense news की बात करेंगे, military exercises या जो भी defense news है, उसको discussion में लाना है. Then science tech, ISRO, NASA and whatever, science tech news has happened. Okay, इन सभी five parts का एक single PDF होता है, जो आपको parchamclasses.in पे available, already करवा दिया गया, ये website है, परचम की, यहां से आप जाकर के ले सकते है, individual PDF, अभी English में आया है, और Hindi में by 10th of every month आ जाएगा. अगर आपके पास PDF bank है, या CA subscription है, now what is PDF bank, जिसमें सारे A to Z, सारे PDF आजाते हैं, of all the subjects, जो भी चैनल पर deal किये जाते हैं. CA subscription क्या है? CA से related सारे PDF आ जाते हैं, जो भी चैनल पर पढ़ाया जा रहा है. तो वो दोनों आपको परचम app से आपने लिये होंगे, अगर आपके पास है, तो उसमें यह automatically add हो गए होंगे. ठीक है जी, सारी जानकारी दे दी, अब हम बढ़ते हैं हमारे पहले category पे, that is state news. और मैं आपको पढ़ाऊं, उससे पहले आप kickstart questions का answer दीजे. दिमाग को kickstart करो, जैसे गाड़ी kickstart करते हैं. So, these are two questions, इनके answer आज के वीडियो में आपको मिल जाएंगे, लेकिन just to know, अगर आप में से किसी को आते हूँ, आपने daily, weekly channel से follow कर रखे हो current affairs, तो answer करके बताईए, नहीं आते हैं, do not worry, सीखने के लिए हम आज आए हैं हैं यहाँ पे, so, बाद में देखेए गा answer. पहला question देखिए, which has become the first state in India to start insurance scheme for sericulturists. sericulture क्या होता है? रेशम के जो कीडे होते हैं, रेशम कीट जिने बोलते हैं, जिनसे सिल्क बनता है. So, कौन सा राज्य रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? अब यह question आपने देखा, this is important for all examinations, रिकॉर्ड में भी शामिल कर लिया गया है, नाम पता है, तो जल्दी से write it down in the comment section. और अब शुरुवात करते हैं हमारे state news पढ़ने के साथ में. तो चलिए यह है सबसे पहली news, यह poster है, इसमें आपको कुछ cyclist दिख रहे होंगे, तो news क्या है? एशिया's longest ever cycle race flagged off from श्री नगर, जमो एन कश्मीर. कहा जा रहा है कि अभी तक की सबसे लंबी एशिया की यह longest cycling race रही है, और उसको flag off कहां से किया गया है, यानि शुरुवात कहां से किया है, उसकी श्री नगर के अंदर, बक्षी स्टेडियम से शुरू किया गया है, और कन्या कुमारी तमिल नाडू तक के जाएगी, अब कौन सा national highway है, जो श्री नगर, यानि जब जे अनके से तमिल नाडू तक जाता है, national highway 44, और इसी पर यह race हुई, अब 12 major states को cross करते हुए, इस race ने, अपना रस्ता आगे बनाया, बस इतनी सी news है, अगर पूछ लिया जाए कि एशिया की longest cycling race, कहां से flag off होई है, तो श्री नगर, जबुएन कश्मीर से, गन्या कुमारी तमिल नाडू तक गई है, और इसको Asian Ultra Cycling Championship, World Ultra Cycling Championship ने, Association ने नाम दिया है, next, in which district of Jammu and Kashmir, the army hosted tallest iconic national flag, यानि की Jammu Kashmir के किस दिले में, सेना ने सबसे उचा प्रतिष्ठित राष्ट्रिय ध्वज फेहराया, सबसे tallest, जो flag hoist किया गया है, वो कहां किया गया है, Jammu and Kashmir के Doda district के अंदर, कहां, Doda district के अंदर किया गया है, और 100 feet high pole के उपर इस flag को फेहराया गया है, ओके, so Doda district, Jammu and Kashmir, सबसे highest flag hoisting, Asia's largest tulip garden in Jammu and Kashmir to operate open to public on 19th March, अभी इस news के बार में बताओं कि मैंने क्यों लिया है, समझ येगा, Jammu and Kashmir में Asia का सबसे बड़ा tulip garden, 19th March को जनता के लिए खोला गया, अब आप बोलो कि मैं इसमें से क्या question आएगा, कि कब खोला गया, नहीं, ये सवाल बिलकुल नहीं आएगा, यानि कि इस heading में से सवाल आने के chances ही नहीं है, सवाल आ सकते हैं, इससे जुड़े वे static portion से, ये भी मैं हर बार emphasize करती हूँ, कि current affairs सिर्फ current के लिए हाथ से नहीं पढ़ना होता, current में से निकाल के static questions पूछे जा सकते हैं, अब जैसे आपने निउस पढ़ी कि Asia का largest tulip garden है, तो पूछा जा सकता है, Asia का largest tulip garden कहां है, तो हमें पता होना चाहिए, जमुएन कश्मीर के अंदर है, श्रीनगर के अंदर पढ़ता है, फिर पूछा जा सकता है, कि जो tulip garden है सबसे बड़ा, एशिया का largest, जमुएन कश्मीर के अंदर, वो कौन से hills के around है, तो ये spread है, डल लेक और जाबरवान हिल्स के बीच में, तो ये ऐसे कुछ static points हैं, जिनको बताने के लिए इस news को आपके वीडियो के अंदर डाला गया है, इसको पहले क्या कहा जाता था, इस tulip garden को सिराज बाग कहा जाता था, और इसको 2008 में उपन किया गया था, उस समय के जो चीफ मिनिस्टर थे, जमुएन कश्मीर स्टेट के गुलाम नभी आजाद उनके समय के दौरा, ठीक है, तो ये सारे static points हैं जो important हो जाते हैं, श्री नगर के अंदर है इशा का largest tulip garden, और वो डल लेक और जबरवान हिल्स के बीच में आता है, सिराजबाग इसको पहले कहा जाता था, चलिए, आगे बढ़ते हैं, हिमाचल प्रदेश, HP is for हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश science MOU, यानि Memorandum of Understanding, with French Agency to improve drinking water and sanitation, यानि हिमाचल प्रदेश ने पीने के पानी, सच्छता के सुधार के लिए, हिमाचल प्रदेश, एक MOU के अंदर आया है, एक French Agency के साथ, कि भई आप आए, और आप हमारे यांके, drinking water and sanitation के अंदर हमको help कीजे, या निउस है, 817.12 क्रोर का ये प्रजेक्ट है, French Agency का नाम, बस नाम तो यही है, French Development Agency, उसको French Language के अंदर, Agency France से दे Development कहा जाता है, या आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पाँच मेजर जो टाउन्स हैं, उनके अंदर बेटर सीवरेज फेसिलिटीज पे वर्क किया जाएगा, मनाली, विलासपूर, पालंपूर, नाहन और कार्सो, अब अगर आप किसी भी Central Exam के तयारी कर रहे हो, इन पाँचों टाउन्स का नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप हिमाचल प्रदेश की किसी Exam के तयारी कर रहे हो, ध्यान रख लिजेगा इन नामों को, ठीक है, इतनी सी बात है, बेनिफिशरीज जो होंगे उनको वही है, वाटर कनेक्शन और सीवरेज फैसिलिटीज मिल जाने वाली है, कौन है हिमाचल प्रदेश के CM सुखविंदर सिंग सुखु, कौन सी पार्टी को बिलॉंग करते हैं, जब मैं आपको CM और गवर्नर याद करा रही थी, अब तो बिल्कुल ना के बराबर चांसों होते हैं, आजाए, उतराखन गवर्मेंट अप्रूव्स टेन परसंड होरिजॉंटल रिजरवेशन पर स्टेट होड एक्टिविस्स इन सेट गवर्मेंट जॉब्स अब यह इंपॉर्टन निउस है, ठीक है, उतराखन सरकार जो है, उसने अप्रूव कर दिया है, 10% होरिजॉंटल रिजरवेशन, यानि की सरकारी नौकरियों में 10% शैक्तिज आरक्षन को मनजूरी दी है, शैक्तिज बोलते हैं होरिजॉंटल को जितना की गूगल ट्रांसलेटर ने कनवर्ट करके दिया है, तो अब देखिए, यह जो डिसिजन है, इसको बहुत सिग्निफिकेंट माना जा रहा है, काफी टाइम से, जब से स्टेट होड अचीव हुआ है उत्राखंड का, तब से जो भी अक्टिविस्ट रहे हैं स्टेट होड को दिलाने के पीछे, उनको यह कहा जा रहा था कि आपको रिजर्वेशन दिया जाएगा, पहले भी गवर्णर ने रिजेक्ट कर दिया था, यह कुछ ट्रिविया है उत्राखंड की, ट्रिविया का मतलब यह होता है कि जिस भी स्टेट के बारे में आप पढ़ रहे हो, थोड़ा उससे रिलेटेड आप जानकारी ले लिजे कि स्टेट बर्ड आनिमल, स्टेट फॉर्मेशन, सी एम गवर्नर, एच्सेटरा, वो सब यहां आप देख सबते हो, एडिशनली, देन एजिया लाजस फॉर मीटर लिक्विड मिरर टेलिस्कोप इनागरेटेड इन उत्तराखंड, उत्तराखंड में एशिया का सबसे बड़ा चार मीटर लिक्विड मिरर टेलिस्कोप का उद्गाटन किया गया, एक बार इस पिक् उनको देखा जा सकता हो, और इसको कहां इनागरेट किया गया है, उत्तराखंड के अंदर इनागरेट किया गया है, विद्विड मिरर टेलिसकोप को इनागरेट किया गया है, 2450 meter की उचाई पे इसको situate किया गया है and कहां पर research, आरेभट research institute of observational sciences में it is established like I told you, इसमें thin layer of mercury, liquid mercury करिस्तमाल किया गया है for better observations of celestial bodies उत्राखन becomes the first day to start insurance scheme for sericulturist one of the kickstart questions जो मैंने आपसे पूछे थे, उसका answer आपको यहां मिल गया होगा अगर आपका right है तो very nice so, कौन से state है जिसने सबसे पहले, पहला state बन गया है insurance scheme sericulturist यानी की रेशम उत्पादक जो होते हैं उनके लिए चालू किये पिक्चर में थोड़ा blur दिख रहा होगा आपको यह इस तरह की डिस्क होती है जिसमें रेशम की कीडों को पहले पाला जाता है फिर उनको जब वो अपना एक cover बना लेते हैं उनको boil करके और निकाला जाता है पहला स्टेट बन गया है रेशम कीड बीमा स्कीम नाम क्या है स्कीम का रेशम कीड बीमा स्कीम लाँच करने वाले और अभी पाइलेट प्रोजेक्ट है 200 सहरी कल्चरिस जो हैं पांच ब्लॉक के चार डिस्ट्रिक में से उनके पहले यह सुविधाएं देनी चालू की जाएंगी और जो भी यह जो इंशॉरंस है किस कॉंटेक्स में दिया जाएगा कब-कब किस-किस चीजों से इंशॉर्ड है वो तो क्लाइमेट चेंज हो स्केर सिटी ऑफ वाटर हो या दूसरे हैजार्ड हो क्लाइमेट में थोड़ा भी चेंज होता है तो जो जो वर्म्स हैं जो सिल् रहांगे है हल्दवानी के अंदर एक स्पोर्ट्स उनिवर्सटी खोली जाएगी हल्दवानी कहा है उत्राखंड के अंदर आता है तो अभी आरड़ी जो इंटरनाशनल स्टेडियम है हल्दवानी में उसी को को कनवर्ट किया जाएगा स्पोर्ट्स उनिवर्सटी में नथिंग और इसमें कुछ खास नहीं है बुंचु फेस्टिवल वह सेलिब्रेटेड इन ताशी देंग मॉनास्ट्री इन सिक्किम एक्जामिनेशन के अंदर कल्चर फेस्टिवल से रिलेटेड काफी क्वेशन आज चैज करने के लिए बिकोज फेमस फेस्टिवल सो हमें जी होते बुंचु तयो ्फेस्टिवल क्या बुंचुत्य पेस्टिवल में भांते है को इसको फिर सब यूगों में ुडिस्ट्रिभू किया जाता है पुझा अगेरा करने के बाद में और ये usually 14th and 15th, first lunar month जो होता है, उसके हिसाब से उसका जो mid time आता है 14-15 तारिक के असपास इसको मनाया जाता है, ठीक है, इस पानी को पीने में healing qualities होती है, इसलिए इस पानी को पिया जाता है, तो बुम्चू, बुम्चू, सिक्किम, first SAI 20, what is this SAI, Supreme Audit Institution 20, auditing होती है न, तो Supreme Audit Institution, SAI 20 की senior officers meeting held in Gohati, आप देखें G20 वाला जो हमारी presidency चल रही है, उसके तहत अलग-अलग groups की, working groups की meeting होती रहती है, तो ये जो meeting है, ये SAI 20 senior officials की meeting रही, SAI यानि मैंने आपको बता दिया, Supreme Audit Institution, तो जो भी major auditing institution है, उनके senior officials की meeting होई, कहां होई, गोहाटी के अंदर होई है, और कब होई, ठीक है, 13 से 15 March, डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, theme क्या रही, blue economy and responsible artificial intelligence, blue economy and responsible artificial intelligence ये रही, और इसमें ये रहेगा कि जो important auditing लोग या companies हैं या governance है, उनको भी governance के अंदर शामिल किया जा, उनको भी participate करवाय जा, कि transparency and accountability अचीव की जा सके, और ये जो साइ 20 की meeting थी, इसको controller and auditor general, यानि जो CAG है, कौन है Mr. मुर्मू, कौन से मुर्मू, गिरीश चंदर मुर्मू जी, उन्होंने head किया है, चेर किया, ओके, चलें आगे, असम C.M. हेमन बिस्वसर्मा inaugurated North East India's first ever compressed biogas plant project, compressed biogas plant project, है न, compressed biogas CBG बोलते हैं जिसको, और at Sonapur, Sonapur in Camaroid District of Assam, यह बस एक headline news है, इतना ही अगर पूछा जाएगा, तो यहीं से question आ जाएगा, कि भई North East India का सबसे पहला compressed biogas plant, कहां inaugurate किया गया, तो यह inaugurate किया गया, Camaroid District है, उसके Sonapur के अंदर, कामरूप के Sonapur के अंदर, याउशांग festival begins in Manipur, अब एक और festival है, जो आपको याद रखना पड़ेगा, याउशांग festival, कहां, Manipur के अंदर, ओके, तो यह Friday festival है, जो celebrate किया गया, और इसको मीते, जो की Hindus हैं, Hindu community है, वो celebrate करती है, और होली के टाइम में ही इसको celebrate किया जाता है, रंग वगरा भी होते हैं, और इसमें पूजा अर्चना भी होती है, तो याउशांग festival, Manipur, मीजोराम वुड एक्सपोर्ट बिर्ड्ड आई चिली ऑफ दे स्टेट तो यूएस फॉर्स ताइम, मीजोराम की एक GI टाग्ड मिर्च है, उसको मीजो चिली भी कहा जाता है, उसका एक और नाम है, बिर्ड्ड आई चिली, तो ध्यान रखेगा, एक्जामिनर मीजो चिली मीजो चिली कहा की है, लेकिन बिर्ड आई चिली पूछ सकता है, तो बिर्ड आई चिली कहा की है, मीजो राम की है, और इसको पहली बार एक्सपोर्ट किया गया है यूनाइट स्टेट्स में, बस इतनी बात है और कुछ याद नहीं रखना है, मीजो चिली या बिर्ड आई बना है वो ऐसी पहली महिला बन गई है तो रानी गर्ल्स होकी टर्फ यह स्टेडियम है जो रानी रामपाल जी के नाम पर खोला गया है कहां खोला गया कहां खोला गया इसको खोला गया है UP के राय बरेली में UP के राय बरेली में So, Rani Rampal का Rani's Girls Hockey Turf Major Dhyan Chattin खेल रहतने आवाड से सम्मानित थे हैं जो कि highest sports honor होता है 2020 में इनको मिला था Padmishri 2020 में यानी 2020 में मिल चुका है Arjuna Award इनको 2016 में दिया जा चुका है Alright MP Cabinet Approves Ladli Bahina Yojana Ladli Lakshmi Yojana तो चलता ही था मध्यप्रदेश में अब एक और scheme थी जिसको पहले Propose किया गया था अब approval मिल गया है That is Ladli Bahina Yojana Ladli Bahina यानी जितने भी females होंगी Above 23 years उनको scheme का लाब मिलेगा मध्यप्रदेश की ये scheme है Shivaraj Singh Chauhan जी के under में इसको launch किया गया है मुख्यमंत्री Ladli Bahina Yojana इसमें 1000 रुपी every month females के खाते में डाले जाएंगे irrespective of their caste, creed, whatever मतलब कोई भी discrimination नहीं किया जाएगा अगर आप 23 years से उपर के age के female हो तो आपके खाते में 1000 रुपे हर महीने डाले जाएंगे यानी 12,000 रुपे every year that is it और इसको 5th March को launch किया गया President inaugurates 7th International Dharmadham Conference in Bhopal मुर्मुजी जो President है हमारी उन्होंने inaugurate किया है 7th edition of International Dharmadham Conference कहां हुई ये Bhopal में होई तो भोपो बजा के सुना दीजे वैसे आज usually जो starting के 2 videos होते हैं उसमें मैं काफी निमानिक्स आपको देती हूँ पिकोज उनमें सीधा सीधा एक one liner fact होता है जो आपको दिमाग में डालना होता है ये सारी जो news होती है इनमें discussions होते हैं काफी pictures साथ में compliment की जाती है तो काफी कुछ वैसी दिमाग में चला जाता है इसलिए I avoid using निमानिक्स है निमानिक्स हर जगे नहीं यूज करते क्योंके पर कभी ज़रुत पड़े तो छोटे छोटे हिंट अपने आप लगा लिया कीज़े है धर्म की बात आती है तो हर जगे मंदिरों पे मस्जिदों पे भूपू होते हैं तो धर्म धर्म कॉन्फरेंस 7th International भोपाल के अंदर हुई ऐसे आप थोड़ा सा हिंट लेंगे तो याद हो जाएगा तो थीम रही Eastern Humanism for the New Era Eastern Humanism है वो New Era के लिए उसके उपर थीम रही जितने भी religious, political और thought leaders हैं वो साथ में आया और उना ने काफी सारे philosophical frameworks के उपर discussion किया इसको organize किस ने करवाया India Foundation in collaboration with Sanchi University of Buddhist Indic Studies तो बस इतनी सी ये बात रही काफी सारे देशों के लोग इसमें शामिल होते हैं भूटान, मंगोलिया, स्री लंका, इंडोनीशिया, थाइलेन इन सबके नाम याद रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं है बी वेरी क्लियर क्या चीज याद करनी है, क्या चीज नहीं करनी है ठीक है? चले ये दी जाती है information था कि आपको idea लगे कि भई सर्फ इंडिया, इंडिया के लोग नहीं आये थे conference में, international नाम है तो बही कौन-कौन से देश थे एक बार पढ़ लेते हैं तो हमें clarity मिल जाती है ठीक है? चले माउगंज to be 53rd district of मध्यप्रदेश माउगंज जो है वो मध्यप्रदेश की 53rd district बनेगी ओके? बन गई और बनेगी में फरक होता है ये चीज़ हमें शद्यान रखेगा तो अभी कहा गया है कि बनाई जाएगी, announce हो गया है माउगंज को 53rd district मध्यप्रदेश की बनाया जाएगा और तहसील है अभी माउगंज है ना और उसी को जो की रिवा district में आती है और उसको 53rd district की तरह convert किया जाना है और ये क्यों किया गया क्योंकि भाई किसी भी अगर district बहुत बड़ी हो जाती है तो उसका management difficult हो जाता है administration difficult हो जाता है और उसकी जो representation होती है assemblies में वो भी कम हो जाती है legislative assembly में और इसके चलते फिर उसको और further bifurcate कर दिया जाता है माउगंज district उत्तरप्रदेश से border है और उसमें होगी और उसमें 4 तहसील include किये जाएंगे माउगज, हनुमान, नैगड़ी और देव तालाब अब ये भी ध्यान रखे ये सारे तालुकों के नाम हर बच्चे को याद रखने की बिल्कुल ज़रुवत नहीं है लेकिन अगर आप MP से related exam दे रहे हो तो फिर आपको ये चीज़ देखने पड़ेगी ठीके जी? ओके विच स्टेट लॉंच्ट मुख्य मंत्री व्रिक्ष संपदा योजना सारी schemes A to Z not A to Z रादर जितनी भी relevant schemes हैं वो examination के लिए बहुत important होती exam में देखेंगे ही देखेंगे आप question तो schemes अगर आ जाती है किसी भी monthly current affair के अंदर आपको scheme देखते हो बिल्कुल चौकन ने हो करके इसको बिल्कुल पकड़ लेजेगा which state launch मुख्य मंत्री व्रिक्ष संपदा योजना तो मुख्य मंत्री व्रिक्ष संपदा योजना किसे ने शुरू किया कौन सा राज्य है चतिस गड़ चतिस गड़ तो बस इसमें कुछ नहीं करना है हमने पेर देखने है है ना बड़े-बड़े से व्रिक्ष देख लीजे चतिस आपको याद हो जाएगा सो सी एम जो है चतिस गड़के कौन है भी चतिस गड़के भूभाग से करवाया था भूपेश बगयल जी उन्होंने लॉंच की है और इसको इंग्रिश में कहें तो ट्री वेल्ट स्कीम है वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे पे इसको लाँच किया गया है इंपॉर्टन डेज और थीम्स में याद करवाया था वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे फॉरेस्ट में किसी की ट्रिप करवाई गई थी वो लोग जो की किसस दे रहे थे फ्यू रिमेंबर एट ओल तो बताईए मुझे कौन सी डेट पे आता है वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे इस स्कीम से जो फार्मर्स हैं जो कमर्शल प्लांटेशन करेंगे ना अपने खेतों में उनको सब्सडीज दी जाएगी उनको बेनिफट दी आ जाएगा ये है मुख्यमंतरी व्रिक्ष संपदा योजना कि आप जेनरल खेती ना करके कमर्शल प्लांटेशन कीजे क्योंकि उससे देश की एकनामी में भी बूस मिलता है तो इसलिए आपको सब्सडी दी जाएगी फाइव एकर तक की अगर आपकी जमीन है तो प्लांटेशन के लिए फुल सब्सडी है और उससे बड़ी जमीन पे 50% सब्सडी प्रोवाइट की जानी जारखन गवर्मेंट लॉंच जॉब पोर्टल टू इंशॉर 75% लोकल कोटा इन प्राइवेट सेक्टर निजी शेत्र में 75% स्थानिय कोटा सुनिश्चित करने के लिए जारखन सरकार ने जॉब पोर्टल लॉंच किया है अब ये पोर्टल लॉंच होआ is not important लेकिन कौन सी राज्य सरकार है सवाल ऐसे भी आ सकता है जिसने 75% लोकल कोटा शुरू किया है अपने ही राज्य के लोगों को रोजगार देने के लिए इन प्राइवेट सेक्टर सरकार में ये अप्लिकेबल नहीं होगा ठीक है तो जारखन्ड हो जाता है जारखन के अंदर ऐसा है कि 75% जो भी प्राइवेट कंपनीज है अगर 40,000 तक की तनखा है तो आप जो भी रोजगार दे रहे हो ना 75% उसमें से आप लोकल को दो 25 भी बाहर की लोग आकर के लिए ये सरकारी नौकरी में अप्लिकेबल नहीं है बार बार बोल दू है ना ऐस उसमें ऐसा भी है कि अगर आप आप स्किल्ड नहीं हो जो यूथ है आपके हाँ पर आप स्किल्ड कीज़े और फिर उनको जौब दीजे तो लोकल को यूचलाइस करने के लिए ये स्टार्ट किया गया है जारकन स्टेट इम्प्लाइमेंट ऑफ लोकल कंडिड़ेट इन प 40,000 से कम salary तक के यानि up to 40,000 तक के jobs जो होंगे और ऐसे companies में जिनमें दस्या उससे जादा लोग काम कर रहे हैं जो कि PF Act के अंडर में आ जाते हैं basically ठीक है चलें आगे गंध मर्धन Hill Range, Biodiversity Heritage Site घोशित की गई अब कहां है ये गंध मर्धन Hill Range कहां आती है जी गंध मर्धन Hill Range ये कौन सा स्टेट है ये कौन सा है ये है ओडिशा ओडिशा के अंदर गंध मर्धन Hill Range है उसको Biodiversity Heritage Site घोशित कर दिया गया है बायो डैवस्टी हेरिटेज साइट क्या होती है अब ही देखते हूं से पहले पॉइंट समझ लो तो ओडेशा की सरकार ने गंदमर्धन हिल रेंज जो की बारगड और बालांगीर डिस्ट्रिक के अंदर आती है उसको बायो डैवस्टी हेरिटेज साइट घोशित किया है यानि कि अब वो प्रोटेक्टेड हो जाएगी प्रोटेक्टेड अंडर ओडिशा बायो डैवस्टी रूल 2012 और यहां पर बहुत सारी आयूर्वेदिक हर्ब्स और और मेडिस्टनल प्लांट्स उगते हैं इसको आयूर्वेदिक पैरडाइस और ओडिशा भी कहा जाता है तो बेसिकली यह जो भी बायो डैवस्टी हरिटेज है यानि कि यहां पर जैव विवित्ता बहुत मिलती है और इसके चलते उसको संरक्षत करने की बात की जाती है य मेरे पापा का नाम भी हरी शंकर है तो पहले बार में नियूज में कहीं देखा है हरी शंकर आइटिंग विष्णुजी के लिए यूज किया जाता है I'm not very sure मैं मेरे पापा के कि कूर्टेक्स में जानती हूं तो निर्सिंग नाथ टेंपल और हरिशंकर टेंपल दोनों इसी हिल पे भी है और इसलिए इसकी बाइवस्टी या फिर हेरिटेज जो वैल्यू है और इंपॉर्टन हो जाती है बाइवस्टी हेरिटेज साइट का मतलब यह है कि यूनीक एकलोजिकली फ्रेजाइल इसकी एकलोजी बहुत सेंसिटिव है अगर इसको संरक्षित नहीं किया गया इसका रक्रकाब नहीं किया गया तो यहां जो भी जैवेविता मिल रहे है वो खत्म हो सकती है हाई डाइवर्सिटी है वाइल और डॉमेस्टिक स्पीशीज की और रेर और थ्रेटेंड स्पीशीज या की स्टोन स्पीशीज यहां पर मिलती है जो सिर्फ यहीं मिलती है कहीं और नहीं मिलती जो बहुत सेंसिटिव है जो बहुत रेर है वो सारी चीज़े यहां पर आ ज जाता है तो कहां आती हैं गंद मर्दन हिल्स ध्यान रखेगा ओडिशा के अंदर आती हैं और उसको बाइड़ाइबस्टी हेरेटेज साइट साइट घोशित किया गया है दिन ओडिशा से जुड़ी हुए अगली खबर गोल्ड रिजर्वस फांड इन थ्री डिस्ट्रिक्ट तीन जिलों के अंदर गोल्ड रिजर्वस मिले हैं ये है गोल्ड दिखने रहा है धंग से तो सर्वे अव बाइड़ेटरेट और मायोर भंज डिस्ट्रिक्टक के अंदर गोल्ड रिजर्वस पाए गए हैं एस्टिमेटेड़ 1685 गेजी अफ गोल्ड डिटेट किया गया है अभी तक along with copper major minerals जो Odisha में otherwise पाए जाते हैं apart from this of course iron ore, manganese, bauxite, dolomite अब dolomite examiner पूछ सकता है कि dolomite कौन से दो elements का mixture है so it is a mixture of limestone and magnesium okay limestone and magnesium then ASI that is archaeological survey of India, पुरा तत्व जो विभाग होता है, archaeological survey of India विभाग तो नहीं बोलेंगे ASI, हिंदी में हम उसको क्या बोलते हैं, पुरा तत्व सर्वेक्षन भारतियो पुरा तत्व सर्वेक्षन has found 1300 year old buddhist stoop in Odisha's जाजपूर, Odisha के जाजपूर के अंदर 1300 साल पुराना buddhist stoop पाया गया है buddhism के अंदर stoop का culture था, तो वो पाया गया है और kondylite mining site में अब ये news डाली गई है particularly because of this kondylite mining site, क्यूंकि kondylite एक तरह का पत्थर होता है, जो pinkish color का होता है और जो भी religious structures वगेरा बनाये जाते हैं, उनमें खुबसूरती देने के लिए यूज किया जाते है, प्यूंकि ASI को ये site मिल गई है और उसमें, sorry, site में buddhist stoop मिल गए हैं, तो अब वो ASI के control में आ गई, तो अब यहां से जो पत्थर निकाला जाएगा, उसको आप यूज नहीं कर सकते हो, और इसकी वज़े से एक बहुत बड़ी scheme पे जो काम चल रहा था, वो रुकने के आसार बन सकते हैं, तो आईए अब इस context में इस news को समझ लेते हैं, तो condolite mining, जो की पारभड़ी में situated है, ललित गिरी में, वो एक major Buddhist complex है, जिसमें काफी सारे स्थूप और Monasteries मिल चुके हैं, तो ललित गिरी, ललित गिरी already sacred site मानी जाती है, तीन sacred sites हैं, ओड़िशा के अंदर हम बात करें, तो ललत गिरी, रतना गिरी और उदया गिरी, तो ललित गिरी, रतना गिरी, उदया गिरी ये स्थूप मिले हैं, तो वो एक तरीका metamorphic rock है, जो की Eastern Ghats में ही पाया जाता है, particularly ओड़िशा के रिया में पाया जाता है, और इसको condylite group of rocks के बाद ही नाम रखा गया है, प्रेटरो जोएक एरा का, यानी 1.6 billion years पहले का ये बना हुआ rock माना जाता है, अब दिक्कत क्या है, दिक्कत ये है कि इसको आबदा scheme के अंदर, ये जो condylite stone है, आबदा scheme है, जिसमें कि जो जगनात पूरी जी के आसपास वाला जो पूरा area है, पूरी के अंदर, उसको develop करने की बात हो रही है, उसको बापस से renovate करने की बात चल रही है, बात नहीं चल रही है, काम चल रहा है रादर, आबदा scheme के उपर, और 2020 से around ये start हो गया था, इसको इसको इस्तमाल किया जा रहा है, लेकिन क्योंकि ASI के अंदर में आ गया, तो यहाँ पे विपदा दिख रही है, और इसके लिए 3,208 क्रोर्स, अलरड़ी स्टेट गर्मेंट ने अलोकेट किये हुए है, कॉंडलेट सोन काफी कल्टिवेशन अफीम जिससे हम बोलते हैं, सो पॉपी कल्टिवेशन करने के लिए, यानि अफीम की खेती की मंजूरी दे दीजे साब हमें, ऐसा वेस्ट बिंगॉल अफीम की खेती कर सकते हैं, अफीम को काफी साद मिजूरी और ड्रक्स की तरह से यूज किया जा सकते हैं, इसलिए अफीम की खेती पर रोक है, हलाकि इसके इसको उगाएंगे, तो हम 100 रुपे पर किलो तक का हम इसको ले सकते हैं, जबके हम 1000 रुपे पर किलो जितना इसको खरीद रहे हैं, यह बहुत कम उगाया जाता है, दूसरे स्टेट से हमें खरीदना पड़ता है, बात समझ में आगई, चलिए, इसके बीजों से बिंगॉल अभी कुजीन का हिस्सा है, और इसलिए इसका परमिशन मिले, अभी कौन से स्टेट हैं, जहां पर ओप्यूम कल्टिवेशन अलाउड है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजिस्तान, तीन ही है रादर, चार भी नहीं है, ठीक है, तो चौथा भई बोल रहे हैं कि ह हमें हलाओ कर दीजे, ठीक है जी, चलें आगे, वेस्ट बिंगल सियम बैनर जी, लॉंश इस फ्लाक्शिप रोड प्रोजेक्ट, पाथश्री रस्तश्री, तो रोड प्रोजेक्ट है, काफी सारे सिटीज और विलेजस को, सिटीज तो जुड़े भी हैं, काफी सारे की रोड बनाई जाएंगी, 22 डिस्ट्रिक्ट के अंदर और ये स्टेट गर्मन द्वारा ही फंड किया जाएगा, पाथश्री और रास्तश्री, सिंगूर के अंदर इसका इनाउगरेशन किया गया है, विच स्टेट विलेज स्वास्ते का अधिकार, विधियक पारित कने व बहुत जादा अंगामा किया, इसको वापिस ले लिया गया, अब ये जब पास हुआ तो उसके बाद स्ट्राइक हो गई, मेडिकल स्ट्राइक हो गई, और अब जाकर के इसमें कुछ ना कुछ समझोते हुए हैं, जिसके बाद इसको अब लागू किया जाना है, यानि गव आपका इलाज, आपके चेक अफ अगरा सब फ्री होंगे सारे पब्लिक हॉस्पिटल में और सिलेक्ट प्राइवेट हॉस्पिटल में और इसलिए सारे डॉक्टर आ गये थे रोड पे के नहीं बहुत अब इसके उपर एक लागू किया गया कि अगर आपने सरकार से कोई भ आस्टियर लेकिन फिर इसको एक कमिटी के पास भेज दिया गया था क्यों क्योंकि ऑपोजेशन ने और डॉक्टर्स ने बहुत अंगामा किया था फिर अब इसको उसका मिटी ने अप्रूव कर दिया तो आगया अब स्ट्राइक हो गया अब बस गवर्णर का वेट कर रहे देन फिशरीज डेरिंग के कुनियन मिनिस्टर हैं उन्होंने इनागरेट किया है कैमल प्रोड़क्ट प्रोसेसिंग यूटिलाइजेशन ट्रेनिंग में कैमल जो उन्ट होता है उससे जो भी कुछ बनाया जा सकता है उसके दूद से उसके स्किन से अच्छा उन सबकी प्र बीकानेर वेस्टन साइड ऑफ रजस्थान में आता है काफी मरूस्थली डिस्ट्रेट यानि कि वहां पर रेत बहुत है डिजर्ट एरिया है वहां पर कैमल यहां पर ICAR भी है यानि की इन्डियन कांसेल आफ एग्रिकल्चर रिसर्च का सेंटर भी है बीकानेर में और यही पर इस विंग को इनाउगरेट किया है परशोतम रुपाना जी अब देको जिस न्यूज में समझाने का होता है जैसे प्रीवेस न्यूज कुछ एक न्यूज में मैं समझा रहे हो हम समझेंगे जहां सीधे सीधे हैडलाइन्स पढ़ने की है वहां सिर्फ पढ़के आगी ब administration HCM रिपा जैपूर के अंदर और यह manage कौन करेगा operate कौन करेगा IIM उदैपूर इसको operate करेगा और यहां पर human behavior को study किया जाएगा international experts वगेरा भी इसमें शामिल होने वाले है और चलते हैं आगे और अभी जो 33 डिस्ट्रिक्ट है उनमें 19 एड होकर के टोटल 52 डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे राजस्थान के राजस्थान एरिया वाई सबसे बड़ा स्टेट है तो राजस्थान के सीम ने यह अर्ग्यू किया कि जब मध्यप्रदेश में भी 52 डिस्ट्रिक्ट है अब 53 अनाउंस हुआ है तो राजस्थान 33 डिस्ट्रिक्स लेकर के क्यों बैठा है डिस्ट्रेशन डिफिकल्ट होता है कुछ डिस्ट्रिक्स इतने बड़े हैं कि एक इंसान को एक कोने से दूसरे कोने जाकर के गवर्मेंट सर्विस लेने में दिक्कत आती है तो अगर बटवार से जुड़ा हुआ कोई भी एक्जाम देंगे आपको इस डिस्ट्रिक्स के नाम याद रखने और मैंने जो राजस्थान में आप याद कराया था वह जाएगा वेफल अब उसको हमें वापिस से याद करना पड़ेगा चलिए अनूपगर वालोत्रा वियावर डीग सिर्फ राजस्थान वाले बच्चे इस पर दिमाग लगाएं इन डिस्ट्रिक्स के नामों पर बाकियों को नहीं लगाना है और तीन डिविजिन्स और एड किये गए हैं करन्टली सेवन डिविजिन्स आर देर बांसवाड़ा पाली और सीकर यह तीन और डिविजिन्स आ जाएंगे फ्यूचरिस्टिक है ठीक है इंटर्नाशनल कॉंफरेंस अंट्रेड और ट्रेट अंदर हुई फेब के एंड में हुई थी उससमें वो न्यूस उस मंत में कंपाईल नहीं हो पायोगी तो मैं यहां पढ़ा रहे हैं आपको पढ़ने से मतलब है दो चार डेट आ और इसकी थीम रही ग्लोबल कोकोनेट इंडस्ट्री क्रूजिंग तुद पिनेकल यानी उचाई तो उपर की तरफ जा रही है कोकोनेट इंडस्ट्री coconut production से जुड़े वे अब ये आपके पास कुछ आकड़े हैं और ये answer writing में ये सारी चीज़ें बहुत helpful होती है usually तो यहां से हम देख लेते हैं कि हम largest coconut producer है इंडिया वर्ल लेवल पे largest coconut produce करता है largest amount या production हमारा है 30.93% share पूरे coconut production का इंडिया का है productivity के अगर हम बात करें उत्पादक्ता राइट उत्पादन और उत्पादक्ता में फर्क होता है तो productivity के अगर हम बात करें हम second number पर लाइख करते हैं first है वेतना वेतना हम जितना coconut produce कर रहे हैं वो वेतना से पीछे है और अगर हम बात करें कि तो 2017 तक हम लोग इंपोर्ट करते थे coconut को अब हम export करते हैं इतना production है मलेशिया इंडोनेशा और श्री लंका को export तक हम करते हैं coconut oil import करते थे ठीक है coconut नहीं coconut oil import किया जाता था then अब यह है कि हम desiccated coconut को भी export करते हैं desiccated coconut यानी चूरा जो बुरादा जो होता है na coconut का उसको अमेरिका और बाकी European countries के अंदर भी भेजा जाता है major coconut cultivating states क्यांसे हैं West Bengal, Kerala, Karnataka, Odisha, Goa, Tamil Nadu, आंधर प्रदेश World coconut day आता है 2 यानी 2nd September को New health program आरोग्य महिला launched for women in Telangana तो सीधा सीधा question आएगा तो देखा जाएगा कि भई नया जो एक program है आरोग्य महिला कौन से state में शुरू हुआ है तेलंगाना ने शुरू किया है आरोग्य महिला जिसमें की special OPDs लगाये जाएगे women के लिए और उसमें उनके test वगेरा सब कुछ free conduct किया जाएगा और ज्यादा detail में जाने की आवश्यक्ता नहीं है करनाटका बिंदूर to get country's first marina country का पहला मरीना भारत का पहला मरीना कहां आने वाला है करनाटका के बिंदूर में आने वाला मरीना क्या होता है जिसमें की properly जो भी ships वगेरा होती है वोट्स होती है उनको बहुत सुन्दर तरीके से एक port के किनारे सजाया जाता है और वो tourist spot बन जाता है उसको देखने के लिए लोग आते है तो यह कहां होगा बिंदूर उडूपी डिस्ट्रिक के अंदर इसको establish किया जाना है ताकि coastal tourism को बढ़ावा दिया जा सके पीमोदी inaugurated शिवमोगगा एरपोर्ट इन करनाटका तो शिवमोगगा एरपोर्ट करनाटका में inaugurate हो गया और बहुत खूपसूरत सा दिखने वाला एरपोर्ट है उपर से ऐसा कुछ floral सा design दिखता है और शिवमोगगा एरपोर्ट का जो foundation stone था वो जून 2020 में रखा गया थ यदिरपा जो cm थे उस समय उनके टाइम पर और अब इसको inaugurate किया गया है 449.22 क्रोर के investment से इसको बनाया गया है नितन गड़करी unveiled first methanol run buses in bangaluru so methanol पे चलने वाली जिसको हम green fuel कहते है methanol पे चलने वाली पहली बस कहाँ unveiled की गई है बैंगलूरू के अंदर की गई है और अभी यह pilot project की तौर पे है बैंगलूरू metropolitan transportation corporation नीती आयोग और इंडियन ओल कॉर्परेशन और अशोकले लैंड यह साथ में मिलकर के आए हैं और अभी कुछ few number of buses ही चलाई जाएंगे जैसे 80 बस बीम टीसी की चलेंगी 20 बस अशोकले लैंड की चलेंगी आयोसी क्या करेगा इनको डीजल प्रोवाइड करेगा अब आप बोलोगे मीथनॉल पे चल रही है बसे तो डीजल का क्या काम है क्योंकि कुछ बसे प्यॉर मीथनॉल पे चलेंगी कुछ कॉंबिनेशन में चलेंगी कंबाइन फ्यूल के साथ चलेंगी ओके और उसके बाद देखा जाएगा तीन महीने तक फ्यूल जो है आयोसी फ्री में देगा मीथनॉल हाई ओक्टेन रेटिंग रखता है यानि की एंजिन परफॉर्मेंस अच्छी होती है पल्यूशन कम होता है समझ में आ गया जी चलते हैं आगे वर्ल्ड लॉंगेस प्लाटफॉर्म हुबली 1507 मीटर लंबा बस यह आप से जो दूसरा सवाल किया गया थो उसका जवाब आपको यहां मिल गया होगा अब इसके बार में पढ़ लेते हैं पीया मोधी अनुई लॉंगेस्ट लॉ Понाटफॉर्वेई प्लाटफॉर्म अट्वली स्टेशन हुबली या QA आप पिर इसको SSS हुबली व를 कहते हैं सिध Ca doable स्वामी जी हुबली स्टेशन ये इसका पूरा नेम है ठीक है तो ये हो गया है वर्ल्ड का लॉंगस्ट रेलवे प्लाटफॉर्म और इसको गिनीज वॉक ऑफ वर्ल्ड अकॉर्ड में भी इसलिए शामिल किया गया है अब ट्वेंटी क्रोर की लागत से इसको बनाया गया है ठीक है जी याद रहेगा भूलने वाली बात ही नहीं है पीमोधी डेरिकेट्स वेरियस प्रोजेक्स टू दे नेशन इन करनाटका करनाटका में जब हुबली स्टेश प्लाटफॉर्म के इनाउगरेशन के लिए गया है तो काफी सारी और चीज़े भी इनाउगरेट करके हुआ पैंगलूरू मैसूरू का जो टाइम है वो आराउंड 75 मिनट से यह कम कर देगा देन पहले थ्री आर्स संथिंग लगते थे अब कम जाएंगे पीम ने फांडेशन स्टोन रखा है मैसूरू कुशाल नगर हाइवे का सो एक और यह प्रजेक्ट है जो फांडेशन दारवाड का 850 क्रोड से बना है और उसको इनागरेट कर दिया गया है और लॉंगिस्ट रेलवे प्लाटफॉर्म हमने डिसकास कर ही लिया चलिए फिर हम आ जाते हैं कोची मेट्रो बिकम्स फर्स्ट इन कंट्री तो एक्सेप्ट ए रुपी फॉर पार्किंग फी इस नॉ करने वाला और सेंट्रल बैंक डिजिटल करंसी सी बीडी सी जो है उसको एक्सेप्ट किया है देन इन असोसियेशन विद आईए एफसी फर्स्ट बैंक कॉंसा बैंक की जिसके थुए हो पाया इच्ट एफसी फर्स बैंक पार्टनर विद अनंतम ऑनलाइन टेक्नोलोजी स् पनायार या पनायार रिवर डिस्प्यूट जिसे कहते हैं पी ओ से भी आपको इसकी स्पैलिंग देखने को मिल जाएगी अब इसकी कहानी समझ लीजेगा फटाफट से स्टेट लेवल वाले बच्चों के लिए तो बहुत बड़ा मुद्दा है आपको ठंक से पढ़ना से लेकिन मेजर पॉर्शन इसका तमिलनाडू से होते वे जाता है ठीक है और इसलिए अब यह डिस्प्यूट आ गया और यह डिस्प्यूट क्या है वह देख लेते हैं कि भाई देखे कहानी शुरू होती है 2018 से रादर 2018 में तमिलनाडू ने फाइल किया एक लॉसूट ठीक इसके बाद नवेंबर 2019 के अंदर तमिलनाडू ने फार्मली रिक्वेस्ट किया सेंट्रल गर्मेंट को कि भाई एक ट्रिब्यूनल बनाया जाए जो इस पर पूरी कारेवाई करेगा मिड डिसेंबर 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर को तीन महीने का समय दिया कि भाई आप ट्रिब्यूनल बना लिजे और तीन महीने की जो डेडलाइन है सुप्रीम कोर्ट की जो थी ट्रिब्यूनल बना लिकी अब वो भी खत्म हो गई है तो इंटर स्टेट रिवर वाटर dispute tribunal के उपर Supreme Court की बाद भी का समय भी खतम हो गया तो अब Panayar River का क्या करना है भई इस dispute का क्या करना है ये वापिस से news में आई है तो यही बस हमें discuss करना है कि dispute है start कहां से हो रही है क्या नहीं हो रही है इसके आगे पीछे कौन से constitutional articles वगे रहा है वो सारे पटाफर देख लेते हैं क्योंकि static question यहां से उठके देखे जा सकते हैं according to article 131 of the constitution Supreme Court जो है वो original jurisdiction रखता है अगर apart from other areas दो state के बीच में river water dispute आजाए तो कौन बीच में आएगा Supreme Court आएगा यह कौन कहता है article 131 ठीक है तो यह आप आटिकल ध्यान रखेंगे पॉनयार रिवर की बारे में देख लीजे के हमें यह तो पते है करनाटका में originate होती है पर कहां से नंदी हिंस चिकबालपुडा district से यह start होती है तमिलनाडू से flow होती हुए 77% drainage basin river का तमिलनाडू में लाए करता है तो यह सारे facts हैं जो हमने सामने रख दिये हैं अभी तक dispute settle नहीं हुआ है अब क्योंकि हमने river dispute की बात किये कुछ और static point देख लीजे और भी important river dispute जो state के बीच में चल रहे है अलग-अलग states के बीच में जैसे महादाई river का गोवा महराष्ट्र करनाटका में चल रहे है हमने recently पढ़ा ही था फिर महानदी का ओडिशा चत्यसगर में चल रहा है वसंधरा water dispute आंधरप्रदेश ओडिशा में चल रहा है कृष्णा का तेलंगाना करनाटका आंधरप्रदेश में चल रहा है और सतले जमिना लिंक केनाल प्रजेक्ट का हर्याना और पंजाब में चल रहा है पानी रे पानी तेरा रंग कैसा बचालो थोड़ा पानी चलिए अब हम आते हैं लास्ट टेट पे तरस तमिल नाडू तो तमिल नाडू 18th wildlife sanctuary to come up in erode to come up है भही notify नहीं हुई है अभी ध्यान रखिएगा जब आपको news में notify word दिख जाए ना तो मतलब होता है कि हांजी announce हो गई है कि बन गई है अभी सिर्फ नेम हुई है announce हुई है to come up है notify नहीं हुई है notify नहीं हुई है so 18th wildlife sanctuary तमिल नाडू की होगी कहां होगी इरोड के अंदर होगी उसका नाम क्या होगा थान्थाई पेरियार wildlife sanctuary if I am pronouncing it correct यह 80,567 hectares के अंदर फैली हुए होगी इरोड डिस्ट्रिक के अंदर और यह मलाई महादेश्वर wildlife sanctuary, BRT wildlife sanctuary, कावेरी wildlife sanctuary इन सब के proximity के अंदर यानी close है और यह connecting link भी है निलगिरी biosphere reserve और कावेरी south wildlife sanctuary के बीच में तो आसपस हर जगे से wildlife sanctuary reserved area से ही covered है so यह 18th to come up है तमिल नाडू inaugulates की लड़ी museum a testimony of the life of ancient tamils during the sangam age तो sangam age के समय के सामान जो कि यह दिखाते हैं कि हाँ बही tamils उस समय किस तरह से रहा करते थे क्या नहीं उनसे related जो भी कुछ है उसका museum संगरहाल है की लड़ी museum तमिल नाडू के अंदर inaugurate किया गया और शिवगांगा डिस्ट्रिक के अंदर इसको inaugurate किया गया है दो एकर में 18.43 क्रोर की लागत से इसको बनाया गया है 15,000 unique artifacts अनर्जु खुदाई में निकले हैं 4th and 8th phases of excavation के अंदर उनको यह display किया गया है ठीक है जी और इसके साथ खत्म होता है हमारा पहला part and which is the state news अब हम चलते हैं second category की तरफ एक milestone हो गया है खत्म दूसरा milestone एक question के साथ शुरू करते हैं So defense news शुरू करनी उससे पहले आपके लिए question है नया feature डाल दिया मैंने milestone question Kickstart question कर रहा था यह milestone है वीडियो के end में आपके लिए signing off question भी होगा So सबके answer करने का try किजेगा I will be giving you a very very beautiful heart on that Just to motivate you कि keep on learning and keep on answering एक तरह से आपके लिए short quick test हो जाता है ना अगर आपने कभी कुछ पढ़ा है answer आ रहा है It is a good feeling कि हाँ भाई हम याद रख पा रहे हैं Milestone question defense news से related ही है India conducted the annual bilateral maritime exercise कौंकन with which country ठीक है भारत ने कौंकन वार्षिक द्वे पक्षिय समुदरी अभ्यास कौन से देश के साथ किया आंसर करने का try किजे आच्छा आगे बढ़े उससे पहले पटाफट बता देते हैं कि आपकी एक request थी और बहुत टाइम से आ रहे थी कि मैं quarterly mode के उपर आप current affairs का कुछ document ले आई और अगर उसमें MCQ format के अंदर हो तो बहुत ही अच्छा तो आपकी दोनों ही request को शामिल करते हैं हम लेकर के आ रहे हैं सवाल सवाल जिसके जवाब भी इसी में होंगे और उसका explanation भी इसी में होगा 300 current affair MCQs का quarterly basis पे compilation होगा यानि कि पहला जो quarter है Jan 2 March उसका compilation MCQs with detailed explanation तो यहीं से आप तयारी कर सकते हो या फिर आप revision के लिए इसको use कर सकते हो और ये 10th of April को परचम app के उपर e-format यह hard copy नहीं है e-book के form में आपको available करवा दिया जाएगा ठीक है जी चलें so defense news में सबसे पहले देखते है multilateral naval exercise la parouse 2023 बहु पक्षिया multilateral यानि जिसमें बहुत सारी देशों की सेनाय शामिल होंगी naval exercise यानि navies से related है la parouse usually french word की तरह लग रहा है हमको है ना तो बस यही है कि यह biennial exercise है दो साल में एक बार होती है french navy इसको conduct करवाती है third edition रहा कौनसा edition रहा third edition यह रहा और इंडिया, Australia, French, Japan और US ने इंडिया नोशन में इसमें participate किया 13th edition of exercise bold कुरुक्षेत्र इसका 13th edition हुआ यह bilateral armor exercises, armies शामिल होती है bilateral द्वेपक्षिय, दो देशों की आर्मी शामिल होती है कौन-कौन से, इंडिया and Singapore इंडिया and Singapore, bold कुरुक्षेत्र तो कुरुक्षेत्र में जब युद्धो हो रहा था तो दोनो-दोनो साइड अपने अपने गाने गाते-गाते अपने अपने ध्वाज फेराते हुए, पर्चम फेराते हुए और गाने गाते वे आ रहे होंगे, बड़े bold तरीके से imagine कर सकते हो, singh डाल लो तो इंडिया और Singapore या singh की तरह गरचते वे आ रहे होंगे तो Singapore, इंडिया सिंगपूर याद रह जाएगा bold कुरुक्षेत्र से और जोदपुर military station के अंदर इसको conduct करवाया गया exercise shinyu maitri, shinyu, shinyu Japanese word लग रहे है वैसे, लग रहे है ना shinyu maitri, तो बस ये shinyu maitri अभी जो धर्मगार्जन हुई थी उसी के साथ-साथ इसको भी conduct करवा दिया गया bilateral द्वेपक्षिय इंडिया और जपान, military exercise Indian Air Force Japanese Air Self-Defense Force तो Air Forces दोनों देशों के उन्होंने exercise conduct की और side lines of Indo-Japan joint army exercise, धर्मगार्जन जो थी वो army exercise थी और ये Air Force exercise रही, क्या नाम रहा shinyu, shinyu maitri जपान के अंदर इसको conduct करवाया गया, South Korea and US hold freedom shield and warrior shield joint exercise the largest in 5 years, ये क्यों डाला गया, इसमें तो इंडिया नहीं है, इसलिए डाला गया है क्योंकि North Korea के against अपना शक्ती प्रदर्शन करने के लिए US और South Korea साथ में आया, और नहीं एक्सराइस की हैं क्योंकि North Korea के पास nuclear weapons हैं और ये दिखाना कि हमारे पास भी शक्ती है, US और South Korea इसलिए साथ में आया, तो global level पे थोड़ा important है, इसलिए हम इसको cover कर रहे है South Korea and US freedom shield, warrior shield तो shield से याद रख सकते हो ठीक है, कि भाई अच्छा North Korea तुम्हारे पास nuclear weapons है तो हमने shield बना लिए हैं, ऐसा करके so two countries conducted इससे पहले 2018 में fall eagle करके भी US और South Korea ने exercise conduct की थी maiden joint, indo-french military exercise fringex, fringex तो याद रखा जा सकता है, ये France हो गया ये India हो गया joint exercise ओके, ये 23, year हो गया केरला के अंदर conduct हुई, indo-french military exercise, fringex कहां हुई केरला के अंदर हुई, पांगोडे military station, तुरुवनांत पुरम के अंदर थीम रही humanitarian assistance and disaster relief operations in a contested environment so usually disaster relief exercises होती है न, उस तर इसको conduct किया गया then INS Trichand participated in international maritime exercise Cutlass Express Cutlass Express के अंदर INS Trichand ने participate किया और ये Cutlass Express क्या है, उसके बारे में देख लेते हैं that multilateral exercise है पहली बात तो बहुत सारे देश, over 50 nations participated, maritime exercise है, navies इसमें शामिल हुई और ये Gulf region के अंदर conduct करवा है, किया गया और इसमें इंडिया ने participate किया है INS Trichand के साथ में, important बस इतना ही है IMX CE 23, one of the largest multinational maritime exercises है, जो world में होती है IMX exercises के लिए X रखा गया है, CE Cutlass Express के लिए रखा गया है Indian Navy's largest war game Indian Navy का सबसे बड़ा war game Propex 23, conclude हुआ और इसमें Sea Vigil और Amfix exercises को भी शामिल किया गया चार महीने से भी जादा ये पूरी exercise चली So, इसलिए इसको largest war game कहा जाता है Propex 23 edition रहा है, इसलिए 23, year रहा है इसलिए 23 Participation of India's primary naval and coastal security agencies Basically naval है, लेकि इसमें coastal security, army और air force ने भी participation दिखाया Okay, So, November से शुरू हुआ था और March में जाकर के conclude हुआ है 2 major exercises, coastal defense exercise, जो की sea vigil नाम से है, vigilance रखना यानि जो भी हमारे coastal areas ने उनको उन पे निगरानी रखना And amphibious exercise, amphibics जिसे कहते हैं Amphibian क्या होते हैं, जो पानी और land पे रहते हैं तो उसी connotation में इसको use किया गया है So, ये Indian Ocean Arabian Sea Bay of Bengal सब में होती हुए आगे बढ़ी India Joint Sea Dragon Exercise 2023, Sea Dragon, Sea Dragon कौन conduct करवाता है तो USA conduct करवाता है, United States conduct करवाता है ठीक है, Sea Dragon, समधर का Dragon हुए नहीं, मैं बहुत powerful हुए इस तरह से आप इसको देखेंगे Dragon है लेकिन चाइना से कोई लेना देना नहीं है, ये US host करता है और Multilateral Anti-Submarine Warfare Exercise है, सब मरीन को कैसे हम धुस्त कर सकते हैं, उससे related practices रहीं Indian Navy ने P-8I aircraft के साथ में भी इसको participate किया India, US Navy, Japan, Canada, South Korea, ये 5 parties इसमें रहीं बाकी भी आप India और USA के बीच में अगर exercises देखना चाहें, एक तो मालबार हो गई दूसरी वज्र प्रहार, वज्र प्रहार युद अभ्यास, यह हर बार मैं याद करवाती हूँ, कि अगर आपको युद का अभ्यास करना है तो बहुत powerful party के साथ ही करोगे, वज्र प्रहार यानि सबसे कर रहा प्रहार, सबसे strong प्रहार तो कोई powerful देश ही कर रहेगा, तो यह आप US याद रख सकते हूँ maritime partnership exercise, MPX, maritime partnership exercise, यह general term है, with French Navy तो हमने MPX French Navy के साथ किया, यह तो news में कुछ पूछा नहीं जा सकता, लेकिन इंडिया की तरफ से किस ने पार्टिसिपेट किया, तो INS सहयादरी ने पार्टिसिपेट किया, यह आपको ध्यान रखना, यह कहां हुआ, तो Arabian C के अंदर हुआ, ठीक है, इंडिया-Africa field training exercise, F-index, अब इसमें भी अगर आप ध्यान रोगे, यह Africa, यह India और यह defense exercise हो जाएगी, पुने इंडिया के अंदर यह हुई, 10 दिन की थी, military ties को strengthen करने के लिए, military related है, F-index, और इंडिया-Africa, military for regional unity, यह जो अमरुत आइडिया है ना, इसको और strengthen यह करेगा, और इसमें भी humanitarian और peacekeeping के इर्दगेट practices की गई, इंडिया-UK, hold joint maritime exercise, कौंकन in Arabian Sea, तो आप से जो पूछा गया, कि इंडिया ने Arabian Sea में, कौन से देश के साथ में कौंकन exercise practice की, तो answer is UK, United Kingdom, annual bilateral maritime exercise है, हर साल होती है, bilateral nuclear pressure है, और maritime है, यानि navies से related है, इंडिया नेवी और UK की royal navy ने इसमें participate किया, कौंकन कोस्ट Arabian Sea, वहाँ पर यह हुई है, INS Trishul, जो की guided missile frigate से है, और HMS Lancaster, इन्होंने participate किया है, इसके अलावा गर अप इंडिया और UK की बाकी exercises देखो, तो एक आती है, इंडिया और UK की Air Force exercise है, तो देखो, UK, British है ना, जिन्होंने हम पर राज किया, आप ओड़के जा रहे हैं, तो ऐसा इंडिया धनुष बन रहे हैं, कि हो जाओ, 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 ठीक है, कोंकन, नवी के बीच में हो जाएगी, इंडिया धनुष एर फोर्स के बीच में और अजे ये वारियर, इंडिया और UK के joint military exercise हो जाएगी, exercise cobra warrior, पहले dragon आया था, dragon US का था है, अब ये cobra warrior, वैडिंग्टन एर फोर्स बेस, UK के अंदर हुई है, multilateral exercise रही ये, और इसको, चलो, मैं आप से question पूछ लो, if I am not written it somewhere, चली बताएए, UK, लिखा हुआ ये वैसे तो, cobra warrior UK, UK मैं पूछ नहीं सकती, UK नहीं host की है, और वहीं पे इसको conduct भी करवाया गया, multilateral exercises, Singapore, Finland, USA, Africa, Sweden, etc, इसमें participate किये, इंडिया ने भी participate इसके अंदर किया, that is it, so military exercises से usually सिधा सवाल आपको देखने को मिलेगा, cobra warrior UK की ही military exercise रही, वैडिंग्टन Air Force Base में conduct की गई, फिर exercise वायू प्रहार, वज्जर प्रहार US की थी, ये वायू प्रहार है, वायू प्रहार multi domain air land exercise है, इंडियन आर्मी और इंडियन एर फोर्स की, यानि ये हमारी domestic exercise है, इंटर्नल exercise है, वायू प्रहार, ओके, सो आर्मी और इंडियन एर फोर्स मिलकर किसको conduct करते हैं, ये इस्टन थेटर में conduct की गई, वैरिस इस्टन थेटर जो हमारा eastern theater आता है, और उना चल सिक्केम और ये वाले side का जो border area होता है, वहाँ पे exercise conduct की गई, तो basically Tibet को अपना शक्ती प्रदर्शन दिखाने के लिए, next, तो ये जितनी भी military exercises थी, वो होगे, उससे अलावा जो भी defense news से उसको देख लेते हैं, 5 S-400 regiments expected to be delivered by early 2024 या late 2023, अब देखिए जो S-400, मैंने 40 तो नहीं बोला था, S-400 के 5 regiments हमने order किये थे, as per a MOU with Russia, और वो deal थी 5.43 billion US dollars की, उसमें से third जो है, वो हमको मिल गया है, दो और आने हैं, और वो late 2023 या early 2024 तक आ जाएंगे, यही news है, तो अब बस हमें इसे के इर्दगर्द बात करनी है, कि S-400 triumph, surface to air missile system है, क्योंकि इसके बारे में पुछा जा सकता है, surface से air में मार करता है यह, और रश्या ने इसको 1990s में develop किया था, लेकिन फिर उसको upgrade किया गया, तो यह S-300 का upgraded version है, ठीक है, देन, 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 इसमें advanced features हैं, जैसे long range, high altitude intercept कर सकता है, यह multiple targets को एक साथ track कर सकता है, कौन-कौन सी countries है, जिनके पास S-400 regimen यह पूरा system है, Belarus, China, India, Turkey and Russia, यह 5 ही देश है, इंडिया के पास अब 3 पहुँच चुका है, दो और आने हैं, इंडिया का जो पहला indigenous aircraft carrier है, इंस विकरांथ, उसके ऊपर हुई है, पहला edition, naval commanders conference का, ठीक है, और उसको, किसने address किया, राजनाथ सिंग जो हमारे defense minister नोंने address किया है, यही बस मोटी बात है, इसमें और कुछ जाने की ज़रूत नहीं है, और कहां था भाई यह विकरांथ, उससमें, Arabian Sea में, off the coast of Goa. Then defense ministry, BEL sign MOU to enhance operational capabilities of IAF, Indian Air Force की कारिक्षमता बढ़ाने के लिए, defense ministry ने BEL यानि भारत Electronics Limited के साथ में समझाता किया अपन पर हस्ताक्षर किये हैं, और यह जो MOU sign हुए, इसके तहट दो separate contract sign हुए है, total value इस MOU की रहेगी 3700 crores की, और दो individual contracts है, पहले contract 2800 crores का है, हरेकी individual आपको याद रखने की ज़रत नहीं है, medium power radars, अरुद्र को supply करेगा BEL Indian Air Force को, ठीक है, तो यह ध्यान रखेगा, अरुद्र क्या है, अरुद्र एक medium power का radar है, radar है यह, ठीक है, दूसरा जो contractor उसके तहरे DR 118 radar warning receivers, supply किये जाएंगे, जो की काम आएंगे, सुखोई M30, सुखोई 30 MKI aircraft के अंदर, ठीक है, यह बात समझ में आ गई, अब पीछे आजाओ वापस एक बाद, दोनों जो projects हैं, वो by Indian IDMM category, यानि Indigenously Designed, Developed and Manufactured हैं, Indigenously India में ही designing होई है, DRDO ने design किया है, डेवलप किया है, और manufacture करेगा BEL और खरीदेगा Indian Air Force, समझ में आगई बात, चलिए आगे, GRSE launched most silent ship, GRSE कौन है भई, यह है, Garden Reach Shipbuilders and Engineers, इन्होंने launch किया है most silent ship, नाम है INS Androad, INS Androad, तो बिलकुल अंदेरे में चुपचा पा जाएगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा, so second है, series of 8 indigenous ships, जो GRSE बना रहा है, कोलकता के अंदर, anti-submarine warfare shallow watercraft है, anti-submarine, submarine को धुस्त करने के काम आएगा, primary role है, anti-submarine operations कंड़क करना, coastal waters में, low intensity maritime operations में, और ये 25 knots की speed से चल सकता है, lightweight torpedoes को भी carry कर सकता है, ये इसके features है, center signs 934 crore deal with HSL to refit INS सिंधु कीर्थी submarine in विशाखा पतनम, समझ येगा इस चीज़ को, कि भई, refit करना, refit करना, एक कोई vessel है, वो खराब हो रहा है, तो उसको refit करने के लिए, ये कवायद की जा रही है, ये efforts की जा रहे है, तो center ने sign किया है, 934 crore की एक deal, HSL के साथ में, and HSL is what, Hindustan Shipyard Limited, विशाखा पतनम, कि वो refit करेंगे, किसको करेंगे, Indian Naval Ship, Sindhu Kirti, जो कि एक submarine है, उसको करेंगे, फोटो में अगर आपको दिख रहा हो, तो देख रहो, बहुत बलर फोटो है, वैसे, ठीक है, so refit करके वापे इसको use में लाना है, तो आत्मनिर्भर भारत को ही boost पदर करने के लिए, general refit of Sindhu Kirti submarine, Hindustan Shipyard Limited, विशाखा पतनम को दी गई है, total lagat 934 crore की, Sindhu Kirti third kilo class diesel electric submarine है, diesel or electric fuel से काम करती है, then इसको commission किया गया था 1990 के अंदर, ठीक है, और तब से ये देश की सेवा में लगी हुई है, then HSL के बारे में कुछ trivia है, जो आप यहाँ देख सकते हो, Palm 400 drones, Palm 400 drones को successfully test कर लिया गया है, prototype version को test किया गया है, और अब जो actual है, उसको बनाया जाएगा, और यूज में लिया जाएगा, so what are these Palm 400 drones, यह आप समझ लीजे, Palm 400, precision attack loitering munition, precision attack loitering munition, जो भी अगर, क्या बोले हम गोले बारूट से, लेस अगर कोई आते हैं, tracks या गाड़ या या कोई भी ammunition, इस drone के, area के अंदर, radar के अंदर, तो यह उसको detect भी करेगा, और उसका बिल्कुल weakest area पहचान करकर, उस पर attack भी करेगा, ठीक है, so precision attack करेगा, loitering munition, यह इसका, Palm का full form है, और यह एक venture है, between A-Vision Systems Israel, U-Vision Air Limited, and Aditya Presetec Private Limited, इनके joint venture के result से बना है, Palm 400 drone, आप यहाँ पर समझ लेज़े, इसकी picture, पहले यह देखो, यह रहा, so pneumatic launch हुआ, ठीक है, और फिर यहाँ पर loitering, और loitering यानि या घूमता रहेगा, और information gather करता रहेगा, जैसे ही, attackers या कोई आते हैं, इसके area के अंदर, तो उसने target को lock किया, और, ब्रूम, और अगर आप चाहें, तो यही से इसको abort भी किया जा सकता है, mid mission abort भी किया जा सकता है, Each palm 400 selects target, when armored vehicle enters kill zone, और launch कर देता है, armored piercing projectile, जिससे की, सबसे least protection वाले area में, यह attack करेगा, उस particular, जो भी enter किया है vehicle उसको, और 3000 to 4000 feet above तक, kill zone में उड़ सकता है, 120 minutes तक, and इसकी range है, 100 kilometers की, complex navigational technique जिसमें डाली गई है, कि अगर GPS काम ना करे, तो भी यह control किया जा सकता है, चलिक है, इसके साथ में defense news खतम हो गई, मेरा energy meter काफी down हो गया है, वापे से energy gather करते हैं, और last section की तरफ move करते हैं, which is science technology, ISRO launched one web India two mission, from Satish Dhawan Space Center in Sri Harikota, so ISRO ने one web India two mission, one web India का second mission launch किया है, actually 72 satellites ISRO को launch करनी थी, UK based network access associate limited की, और उनको lower earth orbit में establish करना था, so उसमें से 36 satellites जो थी, वो already October 2020 UK के अंदर launch कर दी गई थी, remaining जो 36 satellites हैं, वो इस बार launch की गई है, first set of 36 satellites, LVM3M2 launch vehicle पे गई थी, इस बार LVM3M3 launch vehicle पे गई है, और क्या बताना है इसमें मुझे आपको, तो एक commercial agreement हुआ, New Space India Limited और ISRO का, okay, so ISRO का ही commercial wing है, New Space India Limited, जो की बाकी orders लेता है, दूसरे देशों की website को launch करने के लिए, so इन दोने के बीच का MOU हुआ और agreement हुआ, और उसके तहट ISRO ने फिल launch की है, ये total 72 website, not website, site satellites, जिसमें से 36 satellites पहले होगी ति 36 satellites अब ही है, मैं ठख गई हूँ, आपको दिख रहा होगा, I'm so sorry, चलो, वापिस ले आते हैं सारी energy, after launch, आप भी पढ़ पढ़ के थग गए होंगे, you can take a break, I need to continue, you also continue now, so access associate limited, more than 600 satellites, अब space में डाल चुका है, जो की communication satellites हैं, और जो internet services वगेरा, प्रोवाइट करेंगे across the globe, launch vehicle mark 3 के अगर हम बात करें, इसको पहले GSLV कहा जाता था, GSLV mark 3, और अब इसका नाम बदल के, change हो गया है, launch vehicle mark 3, CE20 cryogenic engine, CE20 cryogenic engine का हाल ही में, test किया गया, flight test किया गया, इस रोके द्वारा, for chandrayaan 3 mission, ठीक है, और इसलिए ये news में आ गया, CE20 cryogenic engine है क्या, cryogenic engine समझो पहले, cryogenic engine liquid fuels को use करते हैं, जो की बहुत lower temperature पे cool किये जाते हैं, ठीक है, अब ये CE20 cryogenic engine को design और develop किया है, liquid propulsion system center, जो की subsidiary है, इस रोकी, और इसके अंदर, gas generator cycle का इस्तेमाल किया गया है, बस इतना सा बात ध्यान में रख लो, और बहुत जादा detail में जाने की ज़रत नहीं है, ठीक है, तो one of the most powerful upper stage cryogenic engines हैं, दुनिया के, तो cryogenic engines में भी, एक superior stage का engine है, जो की higher upper stages of utilities में आते हैं, So, जो दूद में मिरावट होती है, अलग-अलग chemicals की उसको पकड़ने के लिए, उसका पता लगाने के लिए, within few time, और छोटे से ml of milk की drop में भी पता लग जा, उसके लिए IIT Madras researchers ने pocket friendly device बनाया है, IIT Madras researchers ने 3D paper based portable device बनाया, जो 30 seconds के अंदर 1 ml of sample से भी detection कर लेगा, दूद के अंदर detergent, soap, hydrogen peroxide, urea, star, sodium, hydrogen, carbonate, पता नहीं क्या-क्या मिलावट होती है, उसका पता लग जाएगा, ISRO receives Indo-US jointly developed Nisar satellite, so Nisar satellite, जिसको develop किया गया, US में launch किया जाएगा इंडिया से, तो US और इंडिया का, NASA और ISRO का, ये मिला, जुला satellite रहेगा, NASA ISRO synthetic aperture radar, Nisar, इसको US forces ने handover किया हमें 8th March को, और इसको jointly develop किया है NASA और ISRO ने, और ISRO multiple varieties के लिए इसको use करने वाला है, agricultural mapping हो गई, landslide prone areas की mapping हो गई, lower earth orbit में इसको डाला जाएगा, और पूरे globe का ये mapping कर देगा 12 days के अंदर, ठीके, तो ISRO NASA का joint project है Nisar, फाइनली, what is H3N2 influenza, ये news में रहा H3N2 influenza, और इसको Hong Kong flu भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको Hong Kong flu, और ये एक sub type है, influenza A virus का, जो की respiratory diseases या illness cause करते हैं, सरदी, जुकाम, बुखार, डाइरिया, वामेटिंग, ये सारी चीज़ें इससे cause होती है, और several influenza outbreaks इस टाइप के पहले भी हो चुके हैं, sudden outbreak कहा जाता है, कि pollution can be one of the reasons, और जिससे कि ये virus जो है वो एकदम से बढ़ गया, और दूसरा temperature changes, जब मौसम में बदलाव होते हैं, तो भी ये आता है, तो अब इसी H3N2 के outbreak के बारे में देख लेते हैं, across India respiratory diseases और symptoms देखे गए, जिसमें cold cough, sore throat, यानि गले में सूजन और fever etc. देखा गया, fatigue December, January के टाइम में, और ICMR, Indian Council of Medical Research ने confirm किया, कि ये influenza sub-type है, H3N2 जिसकी वज़े से ये हो रहा है, तो H3N2 वाइरस के बारे में जानना ज़रूरी हो जाता है, जैसा कि हमने पहले देखा, ये sub-type है influenza A virus का, किसका sub-type है? influenza A virus का, तो अब ये भी समझो, कि जो influenza viruses होते हैं, seasonal influenza viruses, वो types A, B, C और D के होते हैं, इन में से A और B कैटेगरी के जो viruses होते हैं, वही सबसे ज़्यादा epidemic diseases काॉज करते हैं, या नहीं large-scale diseases काॉज करते हैं, तो इन में से भी A और B में से भी ये A का sub-type है, और influenza A virus ही only influenza viruses हैं, जो की flu pandemic काॉज करने के लिए जाने गए हैं, global epidemic of flu diseases, ठीक है जी, समझ में आ गया, फिर चलते हैं, ग्राउंड स्टेशन आफ इंडिया भूटान सैटलाइट इनाउगरेटेड, इंडिया भूटान ने मिलकर के एक सैटलाइट बनाई थी, उसको लांच किया गया था, उसका ग्राउंड स्टेशन लांच किया गया, ताकि उस सैटलाइट के डेटा को यूज किया जा सके, और वो कहां हुआ है, थिम्पू के अंदर, उसको ग्राउंड स्टेशन को इनाउगरेट किया गया है, ये भूटान को हेल्प करेगा, कि वो जो इंडिया भूटान की सैटलाइट है ना, इंडिया भूटान सैट जिसे कहा गया, उसके डेटा को यूज कर सेके, अपने टेरिटरी से रिलेटेट सारी रियल टाइन इन्फरमेशन ये सैटलाइट दे देगा, इसको इसरो नानो सैटलाइट 2 फॉर भूटान यानी INS-2B के नाम से भी जाना जाता है, INS-2B, ये इसका ग्राउंड स्टेशन सेट अप किया गया है, थिमफू के अंदर इसको इनाउगरेट किया गया, और इसको इसरो PSLV C-54 रॉकेट के उपर नवेंबर के अंदर लाँच किया गया था, like I told you, इंडिया और भूटान दोनों के साइन्टिस ने मिल करके इसको बनाया है, गेल साइन्स M.O.U. with Shell Energy India on Ethane Sourcing, so Gas Authority of India Limited जो है, उसने एक M.O.U. sign किया है, Shell Energy India के साथ में, Shell Energy वे से US की कंपनी है, लेकिन उसका जो इंडियान वाला पूरा विंग है, so उसके साथ में M.O.U. sign हुआ है, कि आप Ethane हमें सोर्स करके दो, ठीक है, तो Ethane को use किया जाएगा as feed stock fuel for petrochemical plants, so natural gas और ये जो नाफ्था होता है, इसकी जगे use किया जाना, Ethane को as feed stock for petrochemical plants, so importing and handling of Ethane and other hydrocarbons जो हैं, उसके लिए Gale ने Shell Energy India private limit के साथ किया है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि हम US से Ethane import करने की बात कर रहे हैं, और इसलिए Gale ने M.O.U. sign किया है, Gale इंडिया का largest natural gas company है, और ये आप पहले कई बार पढ़ चुके हैं, चली, so इसके साथ में खत्म हो जाता है science tech भी, काफी लंबी class रही, क्योंकि काफी सारी news ऐसी थी जिसमें detailed discussion की जरूरत थे, चलो, signing of question देकर के आपको जा रहे हैं, इसका answer आपको अगले video में, जिसमें हम national news, banking और finance news पढ़ेंगे, उसमें आपको मिल जाएगा, सुन्दरजा mango has got GI tag from which place, हाली ही में सुन्दरजा आम जो है, उनको GI tag मिला है, कौन सी जगे से GI tag मिला है, यह आप से पूछा जा रहा है, जल्दी से comment section में answer कीजिए, अगर आपको आता है, नहीं आता है, तो google कर सकते हैं, कोई बीचीज actively ढूनते हैं, तो आपकी दिमाग में टिकती है, और यह भी नहीं करना, तो अगले वीडियो का बेट कीजिए, जल्दी ही मिलेंगे, take good care of yourself, bye bye.